हेलो फ्रेंड फैसें डिजैनिंग क्लास में आप सभी का स्वाखत है आज हम बनाएंगे जो दो साल का बेबी है जो गल्स बेबी बच्चा है उसका फ्रोग बनाएंगे हम बचे हुए फैबरिक में से फ्रोग बनाएंगे हमने कोई स्पेशल फैबरिक में लिया जो हमार पास काफी सूतों में से तो उस में से हम उस बच्चे का फ्रूग बनाएंगे जिसकी फुल लेंथ है 22 इंच चेस्ट 22 इंच है उसका योग हम साड़े साथ पर रखेंगे 13 इसका 8 इंच है अब इसमें कमर नहीं है तो बच्चे के ना बोड़ी में कोई डिफरेंट नहीं होता है च और उसका इसमें एक इंच परके चलेंगे हम 23 इंच का बनाएंगे और ऐसे हम लैंत करलेंगे जैसे कि हमेंे जाँ साथे नीचे फोल्ड हो तो जो यह हमारे साड़े साथ है ना हम इस बाइस में से माइनस करेंगे और जितना हमारा टोटल बचेगा उस वो हमारा घेर होगा माइनस करने के बाद और उसमें हम एक पलस करेंगे तो इस तरीके से हैं अब हम पहले मेजरमेंट लगा लेते हैं यह देख तेसा裡面 बैφ ko तो जो हमारे तीरे है वो यहां से चलेंगे वन में एक Internet हम छोड़ के चलेंगे क्योंकि यह मैं इसमें ही पाइपीन डालिक थोड़ा सा या यह बटन लगा के थोड़ा से इसमें डिजाइन दे ना है इस तरीके से Athlete तो हमारे तीरे हैं आठ इंच तो तीरे का हाफ हो गया हमारा चार इंच तो पहले हम वन सेंटीमीटर का ऐसे निसान लगा लेते ताकि आपको देखने में परेशानी ना आए हमें इसके उधर चलना है और इसमें यह भी देखिए इसकी जो बुट्टी की डारेक्शन है वो दोनों साइड है तो इसमें भी हमें कोई परेशानी नहीं होगे हम किसी तरीके से भी से बिचा सकते हैं इसके बाद हम इसके तीरे लेंगे कि दूकर कि चार इंचिस यानी हाफ और जो तीरे हैं उसमें हम हाफ पलस करेंगे आर मौल लगाने के लिए तो हम साड़े चार लेंगे आर मौल के लिए इस तरीके से अब हमारी चेस्ट 22 है और हमने 1 पलस क्या था हमारी 23 यानि हम पूनी छह लेंगे और इसमें हम वन इंच मार्जन रखेंगे बच्चे की आर्म होल बैक या फ्रेंट की कोई आवशक्ता नहीं होती है वो सेम उनकी गोडाई होती है इस तरीके से हम योग लेंगे जो योग हमारा साढ़े साथ है यहां पर हम साढ़े आठ लेंगे क आफ यह हाफ आफ इंच म लेकरणे इनकी जो कमर हम वो भी 23 इंच है कोई different नहीं है की कमर में जङस ये बैबी का है जो होती है उनमें कोई different नहीं होती है इस तरीके से है कि यह हमने फ्रेंट का निशान लगा लिया आब हम इसे कट कर देते हैं यह लेखे कि यहां हम 1 cm के स्टेज करेंगे उसके उपर हम कोई भी डिजाइन डाल देंगे मेरे पास राइड कलर के बटन है वो लगा दूंगी तो यह काफी सुन्दर लगेगा अभी मैंने आपको बताए कि बच्चे की आर्भ होल में फ्रेंट और बैक का कोई डिफरेंट नहीं होता इसलिए यहां पे भी हमें कोई परहशानी नहीं होगी कि हम इसको ऐसे कैसे रखके बैक भी कट कर लेंगे अब बैक भी उपन है बैक में क्या होता कि हमें एक साइड इसमें या तो हम चीट बटन लगाएंगे या फिर हम इसमें चैन अगरा लगाएंगे बंद करने के लिए तो हम फिर भी यह डिजाइन लेके चलेंगे क्योंकि हमें यह डिजाइन चाहिए तक यह थोड़ा सा दि दिखाई दे वहाँ पर दिखाई नहीं देगा इन्नेक में कट जाएगा यहां पर दिखाई देगा यहां पर नेक में नहीं कटेगा क्योंकि यहां पर आ चुका है यह रहिए आब हम इसे रख के कट करेंगे यह पर्टियां हमारी काम आ जाएंगी जब हम इसमें यहां जोड़ेंगे यह नेक बनाएंगे इसका इस तरीके से यह हमारी बैक और फ्रंट कट चुके हैं यह देखें अब जाए तो इसका छोटा छोटा सा नेक कट कर सकते हैं एक में आप हो कितना रखना की रखना वही कि यह हम फॉरंट कट कर रहे हैं आप अपनी मर्ची से कोई भी नेक दे सकते हैं कि जरूरी नहीं कि आप इसे राउंड दे स्क्वेर दे वी दे यह ना भी दे कुछ होर बना दे बोट बना दे कि इस तरीके से यह यहां पर बैक काट देते हैं कि मैंने जो पहले फ्रन्ट बना रही थी वह उसको मैंने बैक बनाना सही समझा क्योंकि यह जो फ्लावर है यह कट जाएगा इस तरीके से थोड़ा वोद बचेगा तो यह बैक में दिखाई दे सकता है फ्रन्ट में यह बिल् चौलि कट करनी है कुझ जो आपके ये फिटिंग वाले जो निसान था ये देह ये आप इहां पे चोटा च्छोटा सा इसे कट्र लगा सकते तरह कि आप को ये बाद में पता रहे हैं कि आमारीined का है ऐसे यहां पे भी मिलगा सकतर है उस तरीके से और यह हमारी चौरी कट्छिए है अब हम इसे मापिंगे कि हमारी चौली कितनी है हमारे मेजरमेंच से यह यह need बारा इंची है और यह हमारा मारिजन है तो हम अब इसका एक सरकल काटेंगे जिसे हम चोली गेर कहते हैं यह हमारे पास फैबरीक है जिसे हमने प्रेस लगा लिया है यह भी बचा हुआ फैबरीक है इस तरीके से यह हमारी ओपन साइड है एक साइड फोल्ड है यह कट जाएगी जब हम मेजर करेंगे और यह हमारी बंसाइड है जिसक कि यहां पर थोड़ा सा जोड आएगा वो भी हम आपको दिखाएंगे तो पहले हम जितनी हमारी चोली है नीचे कमर का हिस्सा यानी छे तो हम यहां पर साड़े छे के हिसाब से लाएंगे तो हम यह देखें अगर यह आ जाता है तो गुट बना हम थोड़ा सा बढ़ा भी ले यह साड़े साथ पर हमारा जाएगा कर हमें उसके बाद टोटेल लेंद लेनी है यानि जो हमारी लेंथ बाइस इंच उसमें से हमें इसके बाद हम हम इसे यह लेंगे औरफुर आज गी हम इसे यहां 23 इंच पे लेंगे और यहां से ऐसे इसको बनाते हुए चले जाएंगे जैसे भी हमारा यह सरकल यहां बनेगा तो इस तरीके से हम इसे बनाएंगे इस तरीके से और हम यहां से यह देखिए 7.5 इंच माइनस करेंगे चोली का इस तरीके से ऐसे बनाएंगे यह ह हम आपको करके दिखाते हैं यह देखें हमने मेजर लगा लिया है सरकल अकार में यहां पर हमारा थोड़ा सा जोड आएगा जो हम यहां से उठाके इस फैबरिक को उठाके यहां पर जोड़ा लेंगे अगर आपको थोड़ी परेशान है तो आप अभी इसी टाइम इसमें अकबार अटैच कर सकते हैं यह करेंगे हैं से इस वाले मेरो क discoveries को नहीं करेंगे क्योंकि हमारा शोट रह गया था तो हमने 2 2 को साठी को यह जो हमारी एक हंद्पशिह खैबर उसमें इसना शान इसमें तरे नहीं कर से सथो अब कर strictly लगे वैसे भी कोटन है अगर जब हमारा थोड़ा हाड फैबरीक होता है तो उसमें हम कोटन का फैबरीक अटेज करते हैं चाहे आप छोली में घेर में आप एक परसेंट ना करें लेकिन आप चोली में जरूर करें कि बच्चे की स्कीन बहुत ही आजोक होती है 베олो फानी पतला स्कीन होती है तोosaurus प्रेशानी न उनको रैडन न स्नौई कि ऐखें यह हमने कट कर लिया है को देखो हमने कट कर लिया है यह हमारे ओपन साईड है और इसमें हमारा जोएक साईड यह वाला यह हमारा फोल्ड है तो हम इसे इसे भी ओपन कर लेंगे अ are you like it कि यह हमने इसी ओपका चुए अब हम यहां पे यहां पर हम जोड लगाएंगे जो हमारा बच गया था इसे हम ने कहा था कि हम यहाँ पर जोड लगाएंगे तो यहाँ पर फैब्रिक रखेंगे और जोड़ेंगे देखें इस तरीके से हम जोड़ेंगे फैब्रिक को इस पर ऐसे रखेंगे और ऐसे हमें अंदाज यह से पताद चल जाता है कि हमारा नीची का फैबरिक कहां पे है अगर आपको नहीं पता चल रहा है तो आप अपना इंची टेप रखते हैं इस तरीके से आपके हमारा इंच पर है तो यहां पर भी आप इसी तरीके से 16 इंच पर रखते हैं आपको प्रेशानी बिल्कुल नहीं होगी आप ऐसे भी लगा सकते हैं इस तरीके से और आप अपनी फिंगर की साहिता से कहां पे आपके फैब्रिक है इस तरीके से भी लगा सकते हैं थोड़ा एक्स्टा भी काट लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है बाद में आप इसे कट कर पूलक कर दीजिए तो के देखें जय कि यह वाल जोड़ कटकर चुके हैं रोग के बाद में हम इसको फोड़ा सा चठाई में कर लेंगे मैं आप इस तरी के से उल्टे पे इस तरी के से चोक के निशान लगा लेजीए इस तरीके से था कि आपको पता रहे कि इसे उल्टा वैसे इसमें पता चल रहा है कि इस सिधा कुन सा है इस तरीके से आप इसे एसे रखेंगे ये देखिए ऐसे रखिए ये इसके साथ हमारी चोली अटेच होगी इसके साथ जो आपने चोली काटी थी उसका पीस उठाईए आपको ये भी पता है कि ये हमारा वन सेंटीमेटर स्टीच होगा और ये हमारा मार्जन है इसके बाद तो हम इसे ऐसे देख लेंगे यूँ करके तो क्या ये हमारा सही आया हुआ या नहीं अगर ये ये आना चाहिए तो मलब की जो अपना फिटिंग निसान है फिटिंग का उसके पकरीब आना चाहिए ये इस तरीके से बिल्कुल सही आएंगी जब हम इसे स्टीच करेंगे कि ये उरे में है थोड़ा से ऐसे भी स्टेच योगी ओके आप कोई भी इस फैब्रिक पर ये हमारी चोल लिए इस पर आप जरूर लाइनिंग का यूज करें बच्चे के लिए भले आप इस पर ना करें क्योंकि ये बिल्कुल कोटन है इसी तरीके से जैसे कि हमने ये सरकल का घेर काटा है हम आपको एक और दिखाते हैं कि आप ये इस तरीके ये भी बचा हुआ फैब्रिक है ये थोड़ा सा मोटा फैब्रिक है ये देखिए थोड़ा मोटा फैब्रिक है इसको आप यहां पर गैदर डाल सकते हैं यहां पर इस तरीके से और इतना गैदर डालिए इतनी चुनटे डालिए ताकि ये बच्चे की चोली पे अटेच हो जाए इस तरीके से दोनों साइड से तो ये भी काफी सुंदर बनेगी गैदर डाल के हम स्टीच करके दिखा स्टीच होने के बाद दिखाएंगे कि गैदर वाली और सरकल वाली फ्रोक कैसी लगती है आप सरकल से गैदर से आप A-Line फ्रोक किसी भी तरीक प्रोच लगा सकते हैं कोई फैब्रिक की बो बना के लगा सकते हैं आप फ्रोक काफी अच्छे डिजाइन में बना सकते हैं बच्चों के लिए जो बच्चा थोड़ा सा सुंदर भी लगे इस तरीके से ओके बाइफ्रेंट फिर मिलेंगे किसी नए टोपिक के साथ